तेल, तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं, तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो वात को हमेशा सम भाव में रखता है, समानता में रखता है, वात को बढ़ने नहीं देता, लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध त तेल उन्होंने लिखा साड़े तीन हजार साल पहले, आज के विशलेशन में अगर हम ध्यान दे, तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा सीधा तेल, कोई भी मशीन से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, उ अगभट जी का निवेधन है कि आप तेल शुद्ध खाईए, महने रिफाइंड तेल मत खाईए, डबल रिफाइंड तेल मत खाईए. अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यहीं बोलते हैं कि रिफाइंड खाओ डबल रिफाइंड खाओ तो आपको हिरदय गात नहीं आएगा वगएरा वगएरा ये जो रिफाइंड तेल हैं मैंने इनको देखा है कैसे रिफाइंड किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को रिफाइंड करने में 6-7 केमिकल इस्तेमाल होते है और डबल रिफाइंड करने में बारे से तेरह केमिकल इस्तेमाल होते हैं वो सब केमिकल मनुष्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोक शाला में भगवान का बनाया हुआ एक भी केमिकल तेल को रिफाइंड नहीं कर सकता भगवान का बनाया हुमा ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और्गैनिक और्गैनिक एक भी केमिकल नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी केमिकल दुनिया में नहीं जितने भी chemical तेल को साफ करने के लिए उपियोग किये जाते हैं वो सब inorganic है और inorganic chemical ही दुनिया में जहर बनाते हैं और उनका combination जहर की तरफ ही लेके जाता है आज की दुनिया में modernism के नाम पर, आधुनिक्ता के नाम पर जितने inorganic chemicals जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दें इसलिए refined तेल, double refined तेल, गलती से भी मत खाईए बागवट्टी जी कहते हैं कि जिंदगी भर वात को ठीक रखना है जिंदगी भर तो वात को ठीक रखने के लिए सबसे सरल चिकितसा वो बोलते हैं वो तेल का ही है वो कहते हैं शुद्ध तेल खाईए शुद्ध तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल अब आपके मन में दो प्रशन आएंगे तुरंत कि शुद्ध तेल में तो बास बहुत आती है। हाँ सीधा प्रशन आएगा जी शुद्ध तेल बहुत चिपचिपा होता है। हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वैग्यानिकों की मदद से काम किया, एक तरह से कहें, रिसर्च किया, तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है, वो उसका सबसे महतुपूर घटक है, तेल में बहुत कुछ होता, जैसे मैंने आपको पहले दि बदा था, मिट्टी में, माइक्रो न्यूट्रि governments है, केलशियम है, आइरन है, सिलीकोन है, कोबर्ट है, ऐसे तेल में भी है, हर चीज में है, तो तेल का जो सबसे महतुपूर हिस्सा है, वो उसका चिपचिपापन ही है, और जैसे ही तेल में से ये चिपचिपापन निकाला तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा तेल जिस चीज के लिए खाया जाता है वो बचा ही नहीं वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास वो उसका प्रोटीन कंटेंट है तेल में प्रोटीन बहुत है जैसे आपने सुनाए दालों में प्रोटीन होता है दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा है भगवान का ईश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़्यादा है वो तेलों में है तो आप जो तेल में देख रहे हैं कि उसकी बास है वो बास जो है ना उसका और्गेनिक कंटेंट है प्रोटीन के लिए चार-पांच तरह के प्रोटीन है सभी तेलों में आप जैसे ही तेल की बास निकालेंगे उसका प्रोटीन वाला घटक गायब हो जाता है अब बास निकाल दिया तो प्रोटीन निकल गया और चिपचिपापन निकाल दिया तो उसका जो फैटी ऐसेड है वो गायब अब ये दोनों ही चीज़ें गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जी ने सूत्र लिखा कि जिंदगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा रोग वात के ही हैं सबसे ज़्यादा रोग ये घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड़ियों में दर्द ये वात के तो रोग है ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक हिर्दय घात सबसे खतरनाक बात का रोग है सबसे खतरनाक बात का रोग है ब्रेन का डेमेज हो जाना तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिन्दगी में है इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड जाने की भूमिका सबसे बड़ी है फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड तेल कब से आये आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड तेल क्या होता है ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड तेल कुछ कमपनिया निकली इस देश में क कुछ हिंदुस्तानी कमपनिया दोनों ने मिलकर रिफाइंड तेल का चक्कर चलाया रिफाइंड तेल बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है अब ये बहुत अच्छा उन्होंने कहा किसी ने माना नहीं तो डॉक्टरों से कहलवाया बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों स यह ले आना वो ले आना, इन डॉक्टेरों के साथ मैंने जब वार्ताएं करना शुरू किया, खास कर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय यह प्रसक्रिप्शन के साथ कहना नहीं भूलते, कि तिल सफोला का ही ख़णा, या तिल ये ही ख़णा, तो मैंने का डॉक्टर स यह सफोला कहां से आ गया हमारे यहां तो नारियल का तेल होता है मुंगफली का तेल होता है तिल का तेल होता है सफोला का तेल यह हिंदुस्तान का तो वो डॉक्टर तो नहीं बताते लेकिन उनकी पत्नियां बताती हैं कि वो सफोला वाला आता है न तो डॉक्टर साहब को अपरिका की सफारी दिखा देता है, तो ये है चक्कर सारा, कि एक तरह से किक बैक, डॉक्टर साहब को प्रत्यक्ष और परोख शुरूप से मिल रही है, इसलिए डॉक्टर साहब बार-बार कह रहे है, कि सफोला का तेल खाना, अब ये सफोला का तेल हमने लेके टेस्ट किया लेबरेटरी में, सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है, वो टेस्ट किया लेबरेटरी में, दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ, कि बात तो ये गहरी है, इसमें काम करके देखना चाहिए, तो वो डॉक्टरों ने जो कु चिपापन हटाएंगे, वो तेल ही नहीं रहता, तेल के सारे महतुपून घटक निकल जाते हैं, और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता, डबल रिफाइंड तो बिल्कुल छूच है, कुछ है ही नहीं उसमें, और आप उसको खा रहे हैं, तो तेल के माध्यम से शरीर को जो कुछ चाहिए, वो मिलता नहीं,